Hello everyone, I am Shwetambri Sharma from kmsfashion. आज हम सिंगल पेरेंट्स फैमिलीज़ पढ़ने जा रहे हैं कि जो सिंगल पेरेंट की मींस या तो मदर हो या फादर हो किसी भी फैमिली के अंदर किसी भी चाइल्ड का, ये टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। ये हमारा familystudies का टॉपिक है जो कि हमारा NTA UGC NET JRF 2020 home science के अंदर यूनिट 8 है। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले ये आपको समझ आ ही गया है कि Single Parent Family कौन सी होती है। एंड अगर हम इसकी बेसिक, अ, डेफिनेशन की बात करें तो कोई भी family with under, uh, with children under age, अगर 18 साल से कम बच्चा हो, हेडेड बाय अ पेरेंट्स, और वो किसी एक पर्टिकुलर पेरेंट के द्वारा जो या तो डाइवोर्स्ड हो गए हो या विडो हो गए हो और या उन्होंने रीमैरिज नहीं की हो due to any of the reason, और by a parents who has never married, या फिर जो कभी भी मैरिड नहीं हो लेकिन उन्होंने एडॉप्शन के द्वारा या किसी भी और मेथड के द्वारा, अ, चाइल्ड अडॉप्ट किया हो या उसका खुद का चाइल्ड भी हो। So families with under, uh, childrens under age, um, 18 headed by a parents who is divorced और, uh, widowed and not remarried, और by a parent who has never married. Cause की बात अगर हम करेंगे कि कॉज क्या होती है Single Parent Family के अंदर, तो सबसे बेसिक जो कॉज होता है that is divorce. Mother father का डाइवोर्स हो जाता है जिसकी वजह से वो सिंगल पेरेंट्स रह जाते हैं, क्योंकि जो चाइल्ड होता है वो किसी एक के पास रहता है। देन ब्रेकअप, अगर उन्होंने मैरिज नहीं की है, means without marriage they are living together, they are in live in relationships and they had a baby, then अगर उनका ब्रेकअप हो जाता है, वो आपस में एक साथ नहीं रहना चाहते, तब भी उस वजह से भी Single Parent Families बनती है। नेक्स्ट है एबडोनमेंट। एबडोनमेंट का मतलब होता है कि कोई भी एक दूसरे के ऊपर गिव अप कर दे या फिर लीव बिहाइंड, दूसरे को छोड़ के चला जाए। Death of the other parent, किसी एक की डेथ हो जाए, या फिर child birth by a single women, single women के द्वारा चाइल्ड बर्थ दिया जाए, मीन्स प्री मैरिटल जो हमने इंटीमेसी बताई थी आपको, उसकी वजह से, प्री मैरिटल इंटीमेसी की वजह से, या फिर कई लोग शादी नहीं करना चाहते, और या फिर कई लोग, जैसे आपने बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ भी देखी हैं, वो सिंगल पर्सन एडॉप्टेशन, मतलब वो अडॉप्ट कर लेते हैं चाइल्ड को और शादी नहीं करते हैं। तो ये हमारे कॉजेज़ हैं Single Parent Families के। अब हम कुछ कॉमन प्रॉब्लम्स की बात करते हैं। तो सबसे पहला बेसिक कॉमन प्रॉब्लम है वर्क लाइफ चैलेंजेस, बिकॉज आपको पता है कि लाइफ में with, uh, to be in a family इतनी सारी प्रॉब्लम्स होती है, तो अगर हमारे पास वो रिसोर्सेज कम हो, मींस अगर मदर ना हो तो एक, uh, फादर को बच्चे को पालने में मुश्किलें आती हैं, या अगर एक फादर ना हो तो फिर मदर को मुश्किलें आती हैं। सो इसी तरीके से दोनों का ही एक कंप्लीट, तभी वो फैमिली कहलाता है, बिकॉज एक कॉम्बिनेशन, एक कपल, एक, एक दूसरे के साथ ही एक पर्टिकुलर परफेक्ट फैमिली, अ, बनती है। तो इसलिए वर्क चैलेंजेस तो होते हैं, साथ के साथ हमारे गिल्ट, ब्लेम और रिस्पॉन्सिबिलिटी। अगर तो डाइवोर्स हो गया तो ये कि, अ, तुमने छोड़ा या तुम्हारे अंदर ये कमी थी, उसके अंदर ये कमी थी, सो, सो एंड सो जो भी हमारे सोसाइटी के, अ, वर्डिंग्स होती हैं उसका उसका ब्लेम, उसकी गिल्टी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा आ जाती हैं, या mostly most single mothers are utterly sick of the motherhood, क्योंकि they think of your you know like pre marital intimacy के लिए, लेकिन they are not ready for their motherhood, but still they they bear a child. And उसके बाद उनको मदरहुड का, because वो लोग छोटे उम्र में ही होते हैं तो वो जब चाइल्ड को रेयर करते हैं तो उनको थोड़ी सी मुश्किलें आती हैं। And guilt rhetoric, guilt rhetoric का मतलब क्या होता है, that is a meaningless language, कि उनको एक गिल्ट की फीलिंग आती रहती है, स्पेशली वर्किंग सिंगल मदर। अगर वो वर्किंग भी हो एक सिंगल मदर, देन ये प्रॉब्लम आती है। देन इमोशनली चैलेंजेस, बिकॉज उसको सपोर्ट करने के लिए ना तो फाइनेंशियली कोई कोई भी हेड होता, ना ही इमोशनली। फाइनेंशियल स्ट्रेन्स भी बढ़ते हैं, क्योंकि सारे फाइनेंसेस जो भी बच्चे के खर्चे होते हैं, अपने खर्चे होते हैं, आ, आ, उसकी पढ़ाई के लिए या किसी भी बीमारी के लिए, किसी भी चीज़ के लिए उसको फाइनेंशियली खुद पे ही डिपेंड रहना पड़ता है। And limited time and fatigue, कि उसके पास हर चीज़ के लिए एक पर्टिकुलर टाइम होता है और उसको बहुत ज़्यादा फटीक हो जाती है, जल्दी टायर्डनेस हो जाती है। तो ये कुछ एक बेसिक कॉमन प्रॉब्लम्स है। Then type of single parent family. Single parent family किस किस वजह से होती है, इसके अंदर एक बहुत ही अच्छा और एक छोटा पॉइंट है जो बिल्कुल माइनर पॉइंट है, लेकिन अगर हमारे ऑप्शंस के अंदर आ जाता है तो हम सब कंफ्यूज हो जाएंगे और उस पॉइंट को गलत कर देंगे। जैसे कि सबसे पहली बात तो अगर डाइवोर्स पेरेंट है तो वो अगर फैमिली हेडेड हो रही है, हेडेड मीन्स जो भी उस फैमिली के अंदर है और वो डाइवोर्स्ड है तो उसको हम Single Parent Family बोलेंगे। अगर विडो हो गई है तब भी हम सिंगल पेरेंट्स फैमिली बोलेंगे। साथ के साथ जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट की मैं आपसे बात कर रही हूँ, that is a family headed by a single parent who is not married yet और is a single parent by choice. So सिर्फ ये नहीं है कि वो अलग हो गए हैं सिर्फ तभी वो सिंगल पेरेंट्स पेरेंटिंग हो सकती है। मीन्स यहाँ पर हमने फैमिलीज़ की बात करें, यहाँ हम मैरिज की बात नहीं कर रहे हैं। तो कोई भी पर्सन इस चीज़ में कंफ्यूज मत होइएगा। अगर सिंगल पेरेंट्स बाय मैरिज की ही बात नहीं हो रही कि वो मैरिज से सिंगल पेरेंट बने हैं, अगर वो इंडिविजुअल उनकी अपनी चॉइसेस है जिसकी वजह से वो सिंगल पेरेंट्स बने हैं, वो विदाउट मैरिज भी पॉसिबल है। सो अगर इस तरह का कोई भी हमारा ऑप्शन आता है, पॉइंट आता है, तो हम उसको नज़रअंदाज ना करें या गलत हम मार्क ना करके आए। Then single parents also include non married parents. तो सबसे बड़ी बात क्या है कि जो सिंगल पेरेंट्स है वो कौन से इंक्लूड करते हैं, जिन्होंने शादी नहीं की हो लेकिन वो एक साथ रह रहे हो। Even if the mother and father live in the same residence, अगर वो सेम रेजिडेंस मतलब एक ही घर में एक ही छत के नीचे एक साथ रहते हैं मदर और फादर, और उन्होंने शादी नहीं की है, तब भी उनको सिंगल पेरेंट्स काउंट किया जाएगा। तो ये वाला जो पॉइंट है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को हमें ध्यान में रखना है कि सिंगल पेरेंट्स के कैटेगरी में वो पेरेंट्स भी आते हैं जिन्होंने अभी तक शादी नहीं की है but they are living together in a same roof. Am I clear? So ये था हमारे uh, कुछ एक बेसिक से टॉपिक Single Parents Family के ऊपर, उसके कॉज, उसकी प्रॉब्लम्स या फिर कितनी तरह की होती है। होपफुली आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आया होगा। प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए kmsfashion को। Till then good bye, have a nice day.